पब्लिक टीवी आपकी आवाद कमिशनर मुरदबाद को कोरोना के चलते उत्तरप्रदेश सरकार के द्वारा नोडल अधिकारी बनाया गया कमिशनर मुरदबाद को नई जिम्मेदारी मिलते ही जनता के साथ कोरोना की आड में खेलवाड कर रहे अस्पताल माफियाओं पर लगाम कसनी भी शुरू कर दी लेकिन अभी तक जनपद में धड़ले से बिना लाइसेंस के अस्पताल संचालित है जो लगातार जनता की सेहत से खेलवाड कर रहे हैं और इलाज के बदले मोटी रकम वसूल रहे हैं अभी तक जिस कोरोना का सही इलाज वेग्यानिकों के पास भी नहीं आया है वहाँ पर B.U.M.S. डिग्री धारक डॉक्टर अस्पताल संचालित कर मरीजों का एलोपैथिक दवाईयों से इलाज कर रहे हैं आज कल सोशल मीडिया पर मुरदबाद के ही बहुत सारे वीडियो वारल हो रहे हैं जिसमें बड़े-बड़े अस्पताल संचालित करने के मामले उठाए जा रहे हैं बड़ी बात यह है कि अस्पताल चलाने का एक बड़ा खेल है जहां पर किराय की बिल्डिंग लेकर उसे अस्पताल का रूप दिया जाता है और फिर शुरू होता है मरीजों का इलाज करने का बड़ा खेल जानकारी के मुताबिक पहले तो किसी MBBS डॉक्टर की डिग्री लगा कर स्वास्ताविभाग में लाइसेंस के लिए अपलाई किया जाता है और ओन कॉल डॉक्टर दिखा कर B.U.MS डॉक्टरों के द्वारा ही COVID जैसी बीमारियों का इलाज किया जा रहा है गत दिनों प्रशासम के द्वारा कारवाही करते हुए अस्पतालों को सीज़ किया गया था और जानकारी करने पर वो अस्पताल बिल्कुल ही फर्जी पाए गये थे अभी भी कमिशनर मुरदबाद और स्वास्ताविभाद को ऐसे अस्पतालों के खिलाफ और भी ज्यादा सक्ती से पेश आने की जरूवत है तबी इस मकरजाल का परदाफाश हो सकेगा आपके बुक्तर नाम क्या है जीवन हैंटेशन हैंटेर सेटर गोविड-19 को लेतर आपके हां क्या साथ दही बढ़ती जा रहे हैं अच्छा बुखार गे मरेज भी हम चार रुकी दूरी से पेशन्ट को अपने बाहत समाध दवाई दी तो अपने पेशन्ट को रह दी देखाबाद लेकर जाए जा रहे हैंटेर वह तो वैसी पेशन्ट गुखार गे है तो साथ आपके लेने कोई दी करनी है क्या डिग्री है तो से जा राख कर सकते हैंगा तो से आपके रहे हैंगा पिश्चे से लाखनो से और शीया हो दक्तर मने कराया ते दूरी से अथी पब्लिक टीवी आपकी आवाद